आज मैं आप लोगों से तील की चटनी का रेशिपी शेयर करने वाली हूँ इसे चटनी बोलिए या तो आप इसे रायता भी बोल सकते हैं रायते का भी स्वाद आपको इसमें मिलेगा यह बहुती स्वादिष्ट बनेगा यह चटनी तो मैंने इसमें 4 चमच यहाँ पर तील लिया है सफेद तील और 4 हरी मिर्ची और 8-9 यहाँ पर मैंने लसन लिया है जिसे मैंने वी से चीरा लगा लिया है यहाँ पर कडाही में मैंने सरसो तेल लिया है एक चमच और उसमें मैंने हरी मिर्ची लसन को डालके जीरा आधा चमच डालके मैंने भूना है उसके बाद हलका सा जब जीरा चटक गया है तो मैं यहाँ पर तेल डालके भून रही हूँ इसे ब्राउन होने तक मैं भूनूंगी देखिए ये ब्राउन हो चुका है अब मैं यहाँ पर एक खीरा ली हूँ जिसे मैंने धो लिया है इसका किनारी को हटा देंगे उसके बाद देखिए इस तरह से गोल-गोल काटेंगे इसका छिलका नहीं हटाना है और इसे पतले-पत के लिए मैं छोड़ दोंगी देखिए इस तरह से और मिला के मैं यहाँ पर इसे छोड़ रही हूँ खीरा अपना पानी छोड़ेगा तो खीरा का पानी को पूर इतरह से निकाल देना है निचोड़ कर रख लेना है उसके बाद मैं यहाँ पर जार में भूना हुआ तील को अच्छी तरह से इसे डाल लेंगे, उसके बाद देखें, यहाँ पर मैंने चार चमच लगभग पानी डाला है, और उसके बाद मैं यहाँ पर पीश रही हूँ, पीश ने इसके समय मुझे पानी थोड़ा सा कम हुआ, तो मैंने फिर से चार चमच लिया था पानी, और इस तर पानी निकाल दिया, तो नमक इसमें भी है, तो उसी अनुसार यहाँ पर ध्यान देंगे, नमक को, स्वाद अनुसार ही डालेंगे, पहले भी खीरा में नमक था, चटनी बिल्कुल त्यार है, यह चटनी के साथ साथ राइते का भी स्वाद देता है, ताब भी जरूर दाए तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिये देखने के लिए थाएँ